दोस्तों, Alaska America का फोर्टी नाइन्थ स्टेट है, लेकिन क्या आप जानते हैं 1867 तक ये Russia का हिस्सा हुआ करता था। आज से लगभग 155 साल पहले Alaska एशिया का हिस्सा हुआ करता था। पर धीरे धीरे Russia की सिचुएशन ये बनती गई कि उसे अपने इतने बड़े हिस्से को बेचना पड़ा, वो भी एक पानी के भाव। इस डील के बाद Russia का North America महाद्वीप में दबदबा चला गया। उसके बाद में USA एक महान राष्ट्र के रूप में उभरा। Russia के चले जाने से USA ग्रेट पावर की तरफ बढ़ने लगा। दशकों चले बातचीत के बाद 13 मार्च 1867 को डील फाइनल हुई। उसके बाद यूनाइटेड स्टेट ने Russia से Alaska खरीदा और राष्ट्रपति एंड्रू जॉनसन ने Alaska Treaty पर साइन किया। इस Treaty को साइन करने में मेनली उस वक्त यूएस के Secretary of State William Seward शामिल थे, जो प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन के टाइम से सर्व कर रहे थे। Russia की तरफ से Russian Minister to the United State Edouard de Stoeckl शामिल थे। Russia ने Alaska महज 7.2 मिलियन डॉलर में बेच दिया था। हालांकि 1867 के रिलेटिव ये अमाउंट आपको बड़ा लग सकता है, पर दोस्तों Alaska में नेचुरल रिसोर्सेज की भरमार थी। Alaska अभी के समय में 50 मिलियन जीडीपी दे सकने वाला स्टेट है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि Russia ने आखिर Alaska बेचा क्यों। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं knowledge india tv. ऐसा क्या हुआ था कि Russia ने अपने सालों के स्ट्रगल के बाद हासिल की हुई इतने बड़े लैंडमार्क को इतने कम कीमत में बेचना पड़ा? इसके लिए हम Russia के ईस्टर्न एक्सपेंशन प्लान को समझते हैं, जो सिक्सटीन सेंचुरी में शुरू हुआ था। Russia कुछ सदियों तक इतना बड़ा नहीं था जितना आज दिखता है। बात सिक्सटीन सेंचुरी की है। Russia का पहले क्षेत्र कम था, लेकिन धीरे-धीरे उसने ईस्टर्न लैंड एक्सपेंशन शुरू किया, जिससे वो Alaska और इवेंचुअली कैलिफोर्निया पहुंचा। 1581 में दोस्तों Russia ने साइबेरियन टेरिटरीज को जीता और आने वाले सालों में Asia-Pacific ओशियन तक पहुंचा। एटीन सेंचुरी की शुरुआत में पीटर द ग्रेट, जिसने Russia की पहली नेवी बनाई, वो एशियन लैंडमार्क्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस थे। वो जानना चाहते थे आखिरकार एशिया ईस्ट में कहाँ तक फैला हुआ है। साइबेरियन सिटी ओहोत्स्क से पीटर द ग्रेट ने दो एक्सप्लोरेशन शुरू करवाई। 1741 में पहले एक्सप्लोरेशन में Vitus Bering ने एशिया और Alaska के बीच के स्ट्रेट को पार कर लिया। आज इस स्ट्रेट को बेरिंग स्ट्रेट भी कहते हैं। बेरिंग ने ये पार करते हुए मिस्टर सेंट एलियास देखा, जो ये यकुतात में लोकेटेड है। हालांकि बेरिंग के वापस लौटते हुए एक हादसा हुआ और यह हादसा मौसम के कारण हुआ था। एलूसन आइलैंड पर उनकी शिप टूट गई। दिसंबर 1741 में बेरिंग की डेथ हो गई। शिप पूरी तरह से टूट चुकी थी। सर्वाइव मेंबर ने शिप को रिपेयर किया और सैकड़ों सी ओटर्स, फॉक्सेस और फू सील्स लेकर साइबेरिया लौटे। ये Russia के लिए बहुत बड़ी सक्सेस थी। तो पूरा Russia इन सब से बहुत खुश था, लेकिन कुछ ही सालों में चैलेंजेस सामने आने लगे। उस वक्त Alaska आज की तुलना में ज़्यादा ख़राब मौसम वाला एरिया था। मौसम तो आज भी ख़राब रहता है, लेकिन 200 साल पहले ये मौसम ज़्यादा था।
उस वक्त की रशियन साम्राज्य की राजधानी St. Petersburg से अलास्का बहुत दूर था। वहाँ तक मौसम ख़राब होने से वहाँ पर कोई रशियन नहीं रहना चाहता था और इसके कारण Russia ने साउथ की तरफ मूवमेंट किया और कैलिफोर्निया तक पहुँचे। 1812 में Russia ने फोर्ट रोस में अपना सेटलमेंट किया। सेटलमेंट के तीन दशकों में ही Russia की अमेरिका को हैंडल करने वाली संघ पूरी तरह से फेल हुई और बचा खुचा भी बिक गया। Russia Alaska को लेकर सीरियसली क्वेश्चन करने लगा। इन सभी समस्या के बाद अंत में क्रीमियन वॉर ने Russia को पूरी तरह से तोड़ दिया। क्रीमियन वॉर में Russia को बहुत बड़ा तगड़ा झटका लगा। दरअसल Russia ने रोमानिया, बल्गेरियन और मोल्डोवा पर कंट्रोल करने की कोशिश की। 1850 में ये रीजन ओटोमन एम्पायर का हिस्सा था, जो एक मुस्लिम साम्राज्य था। टर्की से शुरू होने वाले ओटोमन एम्पायर Russia के इस हरकत से खुश नहीं था और Russia ने ओटोमन एम्पायर में रहे क्रिश्चियन को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था, वो क्रिश्चियन को प्रोटेक्ट करना चाहता था। जुलाई 53 में Russia ने ओटोमन साम्राज्य के कुछ हिस्से पर कब्जा कर लिया, जिसके चलते ओटोमन एम्पायर ने Russia के खिलाफ युद्ध करने की घोषणा कर दी। और इधर ब्रिटेन और फ्रांस को चिंता थी कि अगर Russia रुका नहीं तो धीरे धीरे वो हम पर और मिडल ईस्ट को जीत लेगा। और इसी में ब्रिटेन फ्रांस ने भी वॉर डिक्लेयर कर दिया। ब्रिटिश और फ्रेंच फोर्सेस ने 1854 में Russia को रोक कर रखा और ये करीब एक साल तक चला। इसी बीच जैसे कई और छोटी मोटी लड़ाइयाँ हुई। इन सभी वॉर में Russia आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर हो रहा था और फाइनली क्रीमियन वॉर एंड हुआ और Alaska को बेचने की बात और तेज हो गई। उस वक्त Alaska को बेचना ज़रूरी था, बेचने का ऑप्शंस कम थे। एक ऑप्शन ब्रिटेन था, पर क्रीमियन वॉर में ब्रिटेन Russia का दुश्मन बन चुका था। ये जानकर आपको हैरानी हो सकती है कि अमेरिका भी ब्रिटेन के खिलाफ था, क्योंकि ब्रिटेन अमेरिका पर भी राज कर रहा था। यह सुनने में अजीब लग सकता है दोस्तों, पर 1800 में Russia और अमेरिका एक मित्र जैसे थे, क्योंकि ब्रिटेन के साम्राज्य के कुछ हद तक अधीन थे, इसलिए Russia अमेरिका का बेस्ट कस्टमर बना। यह डील 1867 से पहले ही हो जाती, लेकिन अमेरिका में सिविल वॉर के चलते देर हुई। जब अमेरिका में सिविल वॉर ख़त्म हुआ और अमेरिका और Russia से बातचीत शुरू हुई, Russia ने एक अपनी टीम Alaska भेजी ताकि वो लोग सर्वे करके natural resources को पता करके उसकी कीमत का अंदाज़ा लगा सके। तब उन सर्वेयर ने कहा कि इसकी कीमत 10 मिलियन डॉलर्स होनी चाहिए। उनमें से कुछ सर्वेयर्स ने यह भी कहा कि Russia को ये कॉलोनी बेचनी नहीं चाहिए। हालांकि उनकी ये एडवाइस मानी नहीं गई और अमेरिकन गवर्नमेंट को Alaska का वैल्यू बताया गया। फिर बातचीत के बाद 7.2 मिलियन डॉलर्स में यह डील फिक्स हुई। ध्यान देने वाली बात यह है कि यह डील के दौरान ही अब्राहम लिंकन की 15 अप्रैल 1865 में डेथ हो गई। इसके बाद एंड्रू जॉनसन प्रेसिडेंट बने। Russia ने Alaska को बेचने का ऑफर 1859 में ही रखा था और यह सोचा था कि यूनाइटेड स्टेट Russia के उस वक्त ग्रेटेस्ट सर्वाइवल को हटा देगा, लेकिन सिविल वॉर के कारण ऐसा नहीं हो पाया। हालांकि वॉर ख़त्म होते ही William Seward ने Russia के इस ऑफर को 30 मार्च 1867 को कंसीडर किया। Russian minister to the United State Edouard de Stoeckl एक डील पर पहुँचे कि Russia USA को 7.2 मिलियन डॉलर्स में अलास्का को बेच देगा। 9 अप्रैल 1867 को USA ने अप्रूव कर दिया और 28 मई 1867 को एंड्रू जॉनसन ने इसे साइन किया। कुछ ही महीनों में 18 अक्टूबर 1867 को फॉर्मली USA को ट्रांसफ़र कर दिया। अलास्का से Russia का नाम मिटा दिया गया और USA का नाम जोड़ दिया गया। और करीब तीन दशकों तक USA ने यहाँ पर कोई ध्यान नहीं दिया, लेकिन नेवी, मिलिट्री और अन्य संशोधन के अंतर्गत यहाँ पर सब काम होता रहा और धीरे धीरे यह सब कुछ नॉर्मल होता गया। फाइनली 3 जनवरी 1959 को इसे एक राज्य का दर्जा मिला।